आपको चोट लगी है दीदी?
देखो देखो पूरा फूल गया। दीदी क्या कलकत्ता वापस जाएंगी?
ओके ओके।
अभी जा रहा है, अभी बहुत दर्द हो रहा है, अभी ज्वर बुखार आ गया।
और ये कहाँ पे हुआ दीदी, एग्जैक्ट जगह कौन सी है?
अरे दीदी।
हमारी तरफ एक कहावत है कि अधोजटाएं मोड़ने से लाश हल्की नहीं हो जाती। ये बस सामान्य ज्ञान के लिए बता रहा हूँ। यह खबर आई कि नंदीग्राम में किसी तुम्ही दुष्टो इश ने ममता दीदी के पैरों पर कार चढ़ाने की कोशिश की और उनके पैर में सूजन हो गई। दूसरी जगह खबर यह चली कि भाजपाइयों ने उनके पैर को कुचल डाला है। तीसरी जगह किसी संगी ने मजे लिए कि उन्हीं लोगों ने बैठे-बैठे कुछ जंतर मंतर कर दिया है जिससे पैर घायल हो गया। घायल एक अच्छी फिल्म थी जिसमें श्री पूजनीय माननीय सनी जी देओल घायल थे, उनका दिल घायल था। फिर एक बार वो तारीख मांगने लगे जिसे अंग्रेजी में डेट कहते हैं। डेट माने खजूर होता है जो बहरीन से आयात होकर आता है, लेकिन खजूर के नीचे बैठने पर कवियों ने कहा है कि मत बैठा कीजिए क्योंकि छाया नहीं होती। हालांकि ताड़ी उतारने वाले कहते हैं कि मटकी सिर पर गिर सकती है, इसीलिए कवि ने जान बचाने के लिए कहा होगा, लेकिन इस पर विद्वानों में काफ़ी मतभिन्नता है। अब आप कहेंगे कि परम सम्मान्य प्रातःस्मरणीय यशस्वी अजीत जी ब्रो ने ये ममता के पैरों की बात हो रही थी तो आप ताड़ी पर कैसे पहुंच गए? इसे कोई लेना देना नहीं है दोनों चीज़ों का। तो ऐसा है कि लेना देना तो ममता के पैरों का भी प्लास्टर से नहीं है, लेकिन न्यूज़ में तो चल ही रहा है ना। वैसे आयशी घोष को सर पर चोट लगी थी तो उसने आधा उत्तरी गोलार्ध अपने सर पर बांध लिया था, जो कि तीन दिन में सिमटते सिमटते न्यूजीलैंड के द्वीप जितना छोटा हो गया था। लेकिन वामपंथन है तो इतनी बकलोली और मूर्खता तो उनसे सामान्यतः अपेक्षित है ही। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि दीदी पर किए गए परीक्षणों से पता चला है कि उनके टखनों और पांव की हड्डियों में गंभीर चोटें हैं और उनका दाहिना कंधा भी जख्मी है। यहाँ पर गौर करने की बात यह है कि उनका बायां कंधा सही है। कुछ राजनीतिक विश्लेषक यह भी कह रहे हैं कि बाएं हाथ का अर्थ यह है कि त्रिशंकु सरकार होने की स्थिति में ममता ने स्पष्ट संदेश दिया है कि वामपंथियों से वो समर्थन ले सकती हैं। ऐसे ही विश्लेषक 2019 में मोदी की हार निश्चित बता रहे थे। खैर, एक टेम्पररी प्लास्टर लगवा दिया गया है ताकि ज़्यादा डैमेज ना हो, लेकिन सोशल मीडिया पर चल रहे चुटकुलों को देखें तो लगता है कि डैमेज तो अब ज़्यादा हो ही गया है। कुछ पॉलिटिकल पंडित यह भी कह रहे हैं कि चूंकि यह पूरी बात महान चुनाव वैज्ञानिक श्री Prashant Kishore की स्क्रिप्ट से अलग घटित हो गई है और लोगों में अविश्वास फैल गया है, तो उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी को मुख्यमंत्री बनाने की योजना सुझाने वाले किशोर जी हॉस्पिटल के बाहर एक बड़ा सा हथौड़ा लेकर घूमते देखे गए हैं। इसी बात पर देखा जाए कि संपूर्ण भारत को ममता दीदी का आभार प्रकट करना चाहिए कि उन्होंने प्लास्टर का बुर्का नहीं पहना है। पहनती तो सामाजिक समरसता का एक महत्वपूर्ण संदेश जाता, लेकिन उन्होंने पैर में सूजन के बाद सिर्फ घुटनों तक ही प्लास्टर लगवाकर बताया है कि वो अपने जख्मों को राजनीतिक तौर पर भुनाने वाली महिलाओं में से एक नहीं है।
Tmc ने अनाधिकारिक तौर पर मुझसे रात में दिया बुता के वीडियो कॉल करते हुए कहा है कि दीदी के लिए प्लास्टर का घोल तो फुल बॉडी आया था, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो जो बचा है वो भाटपाड़ा के हिंदू घरों के बच्चों के ऊपर लगवा दिया जाए, चाहे उन्हें ज़रूरत हो या ना हो। यूँ तो जलन की आग में करिया हो चुके लोग हर बात में मीनिंग निकाल लेते हैं, जैसे कि हॉस्पिटल में ममता जी की बेडशीट और साड़ी का रंग उनकी पार्टी के नीले सफ़ेद रंग से मैच कर रहा है, जबकि अगर मेरे दिल की अतल गहराइयों से पूछा जाए तो मैं नहीं मानता कि यह उन्होंने ऑन पर्पस किया होगा। जो स्त्री राज्य की मुख्यमंत्री है, जिसके पास पूरी सुरक्षा व्यवस्था है, हाई प्रोफाइल और अति संवेदनशील इलाके में रैली कर रही हो, जब उसमें कोई घुसकर ममता दी के पैर पर ही पैर रखकर भाग जाता है, तो फिर यह सोचना कि ममता जी अपनी नीली चादर लेकर स्वयं ही हॉस्पिटल जाएंगी, ये तो ज़्यादा हो जाएगा। मैं तो उस चीते को ढूंढ रहा हूं जो ऐसा कांड कर गया। एक मिनट को मोबाइल बगल में रखकर दाढ़ी खुजलाते हुए, और अगर आप कन्या हैं तो नाखून मुंह में चबाते हुए सोचिए कि यार हमारा चीता है, इसने इलेक्शन जीता है। इस वाले शेर में प्रयुक्त यह यार नामी शख्स कैसा चीता रहा होगा कि इतनी भारी सुरक्षा व्यवस्था में सेंध मारकर दीदी के पैरों को कुचल आया। इसी बात पर मुझे एक पौराणिक कहानी याद आ गई जो बकर पुराण में छपी है। हुआ यूं कि जेएनयू में पढ़ा एक वामपंथी लंपट नया नया तीर चलाना सीखा था उसने। एक बार जंगल में उसे एक बाघ अपने हाथों से पानी पीता हुआ दिखा तो उसने यह सोचकर तीर चला दिया कि यह तो विलक्षण बाघ है। बाद में पता चला कि वो तो उसी के डिपार्टमेंट के मास्टर साहब थे जो रात्रिकाल में किसी वामपंथन से प्रेमालिंगन करने के बाद वही लेपर्ड प्रिंट वाला चाइनीज कंबल ओढ़े हुए थे जिस पर कार्यक्रम चला था। मास्टर भी वामपंथी थे तो तीर के स्थान विशेष में लगने के बाद भी उन्होंने कॉमरेडई के चक्कर में उसे माफ़ कर दिया। विषयांतर नहीं हुआ है क्योंकि प्रातः स्मरणीय Ajeet bharti जी ब्रो एक भी शब्द बिना काम के नहीं बोलते। अब यह भी तो हो सकता है कि जिस चीते ने दीदी के पैरों को कुचला वो लेपर्ड प्रिंट वाला चाइनीज कंबल ओढ़े हुए हो। आम आदमी वाले तो ऐसे ही चीतों से केजरीवाल को कंटाप मारते मरवाते रहते हैं। मैं तो बस जानकारियां दे रहा हूं जी, मुझे कौन सा किसी खास पार्टी के जीतने में इंटरेस्ट है। लेकिन निजी तौर पर, यानी कि एकदम ही निजी तौर पर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूँगा कि हाँ, मुझे दर्द हुआ है। मेरे जानने वाले कहते हैं कि मेरा हृदय अत्यंत ही कोमल तंतुओं से बना हुआ है। You can touch it, feel it, come on baby. बस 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 एंजॉय नहीं करना, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से मैं बोल रहा था। खैर, कुछ मामलों में मैं एकदम Tmc समर्थकों की तरह हूँ कि ममता दीदी के पैरों में सूजन भी आ जाए तो मैं आहत हो जाता हूँ, लेकिन उसी राज्य में 130 राजनीतिक कार्यकर्ताओं की हत्या हो जाए मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता। Tmc वाले इस बात पर कहते हैं कि जाने वाले को कौन रोक सका है जीत जी। उन्होंने कहा कि भाजपा और संघ वाले तो वैसे भगवान भगवान ज़्यादा करते रहते हैं, तो उन्होंने थोड़ी मदद कर दी, लेकिन भलाई का ज़माना अब रहा कहाँ।
तस्वीर देखकर एक मस्खरे ने चुटकी ली कि बेड पर लेटी दीदी का हाथ कितना मस्कुलर है। अरे भाई, जिसके हाथों पर पूरे राज्य में हुई हत्याओं के इतने लाशों का बोझ है, उसके मसल्स और कट्स नहीं बनेंगे तो क्या हमारे बनेंगे? कोई ये कह रहा है कि Prashant Kishore ने अच्छी स्क्रिप्ट लिखी है। अब आप ही बताइए कि ये शोभा देता है क्या? एक बंगाल की बेटी आज अस्पताल में प्लास्टर लगवाकर पड़ी हुई है और आपको लग रहा है कि Prashant Kishore ने कहा होगा कि उनको सहानुभूति के लिए सिर्फ ये कहना है कि उनके पैर कुचल दिए गए और बाकी काम मीडिया से करवा देंगे। Prashant Kishore को देखकर आपको लगता है कि इतना गोलू गोलू सा बच्चा इस तरह की सोच रखता होगा? हमेशा मुस्कुराता रहता है, क्यूट टाइप का आदमी है। उसके स्क्रिप्ट में तो यह लिखा होगा कि ममता जी बच्चों के साथ स्कूलों में जाकर तस्वीरें खिंचवाएंगी और वो मीडिया में वायरल होगा। आपको लगता है कि ममता को पहले चोट लगी, फिर उसने रैली में बोला और फिर 12 घंटे के बाद उन्हें याद आया कि उफ, हमें दीदी को तभी हॉस्पिटल में एडमिट करवा लेना चाहिए था, इससे सहानुभूति मिलेगी कि बंगाल की बेटी पर बाहरी भाजपा वालों ने हमला बोला। आपको लगता है कि अब Prashant Kishore दीदी से हर रैली में यह बात कहलवाएगा कि भाजपा नहीं चाहती कि ममता रैली करे, लोगों से मिले, बात करे, उनका दुख सुख जाने। Prashant Kishore जी उन व्यक्तियों में से नहीं हैं जो ऐसी बातों का राजनीतिकरण करते हैं। वो मोदी जी थोड़े हैं कि जब कोरोना के वैक्सीन लेने गए तो गमछी असमिया, नर्स एक केरल की, एक दूसरी जो है पुडुचेरी की रखवाई। ममता जी का नाम ही ममता है, वो पैर कुचलवा कर राजनीतिक लाभ तो नहीं ले सकती। यूँ तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ममता जी शाम तक स्वस्थ हो जाएं, लेकिन मैं उम्मीद तो अपने अखंड सिंगलत्व के दूर होने के भी काफ़ी समय से कर रहा हूँ, कुछ होता तो दिख नहीं रहा। उम्मीद तो मैं यह भी करता हूं कि आप लोग इस Video को लाइक और शेयर करेंगे तथा Do Politics चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा लें, लेकिन वो तो आप करेंगे नहीं। नमस्कार।